इंडिया अलव्ट जुर्ण के खिलाफ आवाद्ज भाबी जी यह है छगन यह दिन में आउटो चलाता है तो रात में लोगों का गेम बजाता है सुपारी उठाता है देखो मैडम तीस अजार एडवांस लगेंगे और सत्तर अजार काम होने के तुरंद बात ठीक है यह लो तीस अजार अभी इस लड़की को मानना है झाल पापाजी, चाय बला लेचे, मैं उफिस के लेट हो रहा हूँ, ठीट. जरा हमें भी सिखा दो पूजा करना? वनीता जी, कैसी बाते कर रहे हैं अब? अरे वनीता जी नहीं, वनीता, तुम्हारे लिए सिफ वनीता. वो आप बड़ी है और हुमारे गर की मालकिन है, इसलिए वनीता जी बोला. अरे बड़ी हूँ तो क्या हुआ? तुम हमें अपना दोस्त ही समझो. अरे रिशी, मैं तुम्हें कितने दिन सा देख रही हूँ? तुम्हारे जितने पास आती हूँ, तुम उतने दूर चले जाते हो, कोई खात होड़ना जाएंगे तुम्हें. हमें अफिस के लिए लेट हो रहा है, हम निकलते हैं. ठीक है, जाओ. क्या कर रही है अप? छोड़िये? जाओ. पनिता जी, कोई देख लेगा आप? प्लीज, सारी इजद आपके हाथ में है, छोड़ दीजे, प्लीज. छोड़ दूँगी? तुम मुझे पकड़ लो. क्या, कैसी बाते कर रही है आप? कोई देख लेगा यहाप यहाप? अच्छा जलो, कंदे पे ही हाथ रख दो. जाल कीजी हमें, हमें लेट हो रहा है. ने लड़का होकर लड़कियों जैसी बाते करते हो. शर्माते भी हो, डरते भी हो. अच्छा टच करो, पक्का छोड़ दूँगे. अब जाने तीशे. नहीं, मन नहीं भारा. देखो ना, मेरे गाल भी बहुत सॉफ्ट है. टच करके देखो. छोड़ दीशे, जाने दीशे. टच करो, पक्का छोड़ दूँगे. वैसे रिशी, मैं जानती हो तुम बीयर पीते हो. सोचो तुम्हारे पापा को पता चलेगा, तो क्या होगा? अब पापा को पन बताईये, गवनिस. अरे अब तुम्हें लेट नहीं हो रहा? जाओ. अरे जाओ. पूजा में बहुत देर लगा दी? थोड़ा लेट होगे. अरे, तेरी बुवाजी का फोन आया, तेरी ले कोई लड़की देखिये, तो इससे बात करना चाहती है, तेरी बात कराता हूँ. मैं टाइम निकालके फोन करलोगे, अबी लेट हो रहे हैं. रिशी, रिशी. आओ, अरे, अंदर आओ, डरो नहीं, खाऊंगी नहीं तुम्हें, आजो. ये रेंट एग्रीमेंट के पेपर्स, अपने पापा को दे दिना, हां? जी, वनीता जी. फेर, वनीता जी, तो तुम्हें ऐसे नहीं मानोगे, हां? लगता है तुम्हें बीयर पिलाने ही पड़ेगी, क्यों? वो, मैं ड्रिंग नहीं करता हूँ. मेरे दोशने एक बार मुझे पिला दे थी, पर मैं करता नहीं हूँ. आज राद तुम्हारा इंतसार करूँगे, आजाना हां? मैरे आउंगा. और आऊंगे. मैरे एकन यह टेका साथा नहीं हुआंगे... मैरे खेघने करें थे को? ख्स॥, श्ष्स॥, ज्रोमाद! इमारे ले बिया ले करायो? मेरे साथ नीचे चलो आप क्या बोल रहे है सब भी आसाथ आपके साथ अकेले पीने में मौँच लगता है मेरे साथ पीने में शरम आरी है चुप चाब बाहर चलो बापा को सब बता दोंगे चलो ना चलो चलो येलो अरे पक्ड़ो चुप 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 पीओ क्या नाटक है ये पीओ ना अच्छा मैं समझ गई मेरे हाथ से पीना चाहते हो है ना लब कि अच्छा लग रहा है तुम्हारे पास आकर पता है मेरे पती के कुजरने के बाद एक तुम्ही मुझे बहुत पसंद है मन करता है तुम्हें कभी छोड़के नहीं जाओ करता है प्रफ़के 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 करता है रिशे रिशे 11 बज़ गए उठो निनका पता नहीं चला पापा मैं आता हूँ मेरे पती के कुजरने के बाद तुम्ही मुझे बहुत पसंद है मत करता है तुमसे कभी दूर ना जाओ रिशे बुवाजी से बात किये तुन्हें नहीं पापा कर लोगो पापा आपके सबजी काट रहे है वह बाई नहीं आने वाली है आज तुम मैं कर देता हूँ ना? मैं बनाऊ पराष्टत तुम क्यों बनाऊगे? मैं लेकर आई हूँ ना आलू के पराठे अरे वनिता जी आपने क्यों तकलीफ की? अरे इस पर तकलीफ कैसी उमेश अंकिल मैं अपने लिए नाश्ता बनाई रही थी सोचा आप दोनों के लिए भी बना दू वनिता जी आपने आलू का पराठा बहुत बढ़िया बनाया जी शुक्रिया आप समझाईया न रिशी को शादी के लिए हाँ ही नहीं कर रहा इसकी बुगा जी का फोन आया था कोई लड़की देखिये उन्होंने पलट के बात ही नहीं कर रहा अरे क्यों रिशी सही तो कह रहा है उमेश अंकल शादी की उमर तो हो गई है तुमारी सरह लड़कियों से मिलो बात बात करो कोई गर्फरेंड वर्फरेंड तो नहीं है है तो बता दो वैसे भी बहुत खुले मन के है उमेश अंकल कि एसा कुछ नहीं पापा मैं चलता हूँ मेरे एक दोख से मिलना था मुझे तो अरे रिशी आप किस तरफ चा रहे हो मोहट नगर मुझे भी उस तरफ काम है छोड़ दोगे पूछने की क्या बात उस तरफ जा रहा है तो छोड़ी देगा कर रात अब तुम्हें शादी कर लेनी चाहिए वैसे मैं तयार हूँ तुम से शादी करने के लिए ठीक है सोचके बताना तुम्हारे जवाब का इंतजार रहेगा आई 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 बाभी जी आई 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 बाभी जी बाभी जी एक बार बताएं आपकी नजर ना बहुत पारखी है जोड़ी जमरी है तुम अपने काम से काम रखो लाव किराय दो. इस बार नब बहुत परिशानी हो गई है, तो किराय तो नहीं दे पाएंगे. बाभी जी, गाओं में न हमारी अम्मा की तबीयत खराब हो गई, तो पैसे बहुत खरचा हो गए. पर आप रुखिये भाभी जी. आप बाबी जी आपना अभी ये 5000 रख लीजी आपके लिए बचा के रखे थे बाकी के 5000 आप में दे देंगे बाबी जी, रखे ना एक काम करो, ये 5000 तुम पकड़ो और दुकान खाली करके निकलो बाबी जी हम रोड पे आजाएंगे आप रोकिये बाबी जी, आप ये देखिये बाबी जी, ये ना नए अड्रेस इलवाए हैं आपके लिए, अब उपर वाले ने आपको इतना अच्छा शरीर दिया है तो आप पैन के देखिये, आप पे अच्छा लगेगा, गलर तो अच्छा है, मैं अभी पैट करके देता आपके लगेगा, अभी तो ये पांच अजार में रख लिये, लेकिन पिछले महीने के पांच अजार, इस महीने के पांच अजार और अगले महीने का पूरा किरायत दस अजार कुल बीस हजार मुझे एक साथ चाहिए, वेना दुकान घाली करके निकल जाना, एक रिका ये मेरा तेबाग खराब हो गया है यह अरत पीछे ही छोड़ रही है मेरा समझ लिया रहा है यार क्या करो देख रिशी तुझे अवाइड करने चाहिए सब वो तेरी मकान मालकिन है तु एक काम कर मुझसे सेटिंग करवा दे फिर को तो पता है ना तेरे भाई को भाविया कितनी पसंद है तेरे देबाग खराब हो गया है क्या मैं तुझे अपनी प्रॉलम बतारो और तु यह फाल तो पक्वास कर रहे है अरे पक्वास नहीं कर रहा हूं यार सीरियस बात कर रहा हूं मैं हलो दमेशते बुगा जी कैसे हो जिशी बै अच्छो आप कैसे है अब तो बिल थ्वाड़ टाइम चाहे मुझे मैं अग्को बताता हम पहले शादी के लिए हांतों कर दे फिर लड़की देखेंगे अब ऐसा थोड़ी होता है कि आस तुनने शादी के लिए हां बोला और कल तेरी शादी हो जाएगी बिदाता हूं आपको बताता हूं एक सलाद है तो एक अच्छी सी लड़की देखकर शादी कर ले वनीता अपने आप तेरा पीछा चुड़ देगी यार हुआ जी मैंने सोच लिए मैं शादी के लिए त्यार हूँ श्वेता के पापा के जाने के बाद श्वेता ही मेरा सहरा रही है उसने पढ़ाई के साथ-साथ जौब भी की और तरक्की भी भैसाब यह मेरी बेटी है श्वेता और यह उसकी बच्पन की सहले नीमा नमस्यवेता पुवाजी, मुझे श्वेता पसंदे श्वेता को जेक्कर बढ़ा उतावला हो रहा है अब यह तो कहरता है, चादी नहीं करूँगा, नहीं करूँगा यह तो बहुत अच्छु बात है अरे, मुवमीटा कीजी है जीवेंजी इलिश्वेता, सप्थे पहले तुम्हीं मुठागा आवड़ीजी चत्तिस आरे, वा, वा, क्या पात है? नए कपड़े सिल्वाया जाए जाए अरे, कपड़े नहीं, भाबेजी, शूट अंकजी नहीं सूट सिल्वा रहे है अपने रिशी की शादीता है होगी है अरे, वा, रिशी तुमने बताया नहीं तुम्हारी शादीता होगी अरे, रिशी, बैठा क्या है? वनीता जी का मुँ मिठा करा जी अब बैठिये ना? नहीं, नहीं, ठीक यह लेश खाईए, खाईए अरे, तुम्हारी होजी वाली दुलैन का फोटो तो दिखाऊ वो रिशी को तो देखते ही प्यार हो गए था स्वेता से वो कहते हैं, लव एड़ फर्स साइट क्यों अंकल जी? वनीता जी, रिशी पहले तो शादी के लिए लगातार मना करता रहा मगर जैसे ही लड़की देखी तो रहनता करती चार दिन के बाद सगाई यह यहीं और आपकी उपस्थिती अनिवार है जी-जी अंकल, जरूर आएंगे कुछ जरूरत हो तो बता ना, रिशी? जी क्या हुआ बाभी जी? बहुत गुसे में लग रही हैं आप तुम अपते काम से काम रखो, चलो जाओ यहां से बाभी जी आप अगर चाहें तो हम इस सगाई को रुखवा सकते हैं कैसे? बाभी जी हमारे जानने वाले दो-तीन लोग हैं लड़की को उठवा लेंगे, दो-तीन दिन तक बंदी बनाके रखेंगे, शगाई अपने आप रुख जाएगी तुम यह करवा सकते हूं? आपकी कसम भाभी जी, आप तो बस आदेश दीजिए किसी को प्रेम करना कोई बुरी बात नहीं है और किसी को पाने की खुआईश रखना भी कोई बुरी बात नहीं क्योंकि प्रेम जीवन का सबसे खुबसूरत ऐसास होता है लेकिन जब भी किसी को प्रताडित करके उसे जबरन प्रेम करने के लिए मजबूर किया जाता है तो वो प्रेम नहीं होता वो प्रताडना होती है वनिता भी कुछ ऐसा ही कर रही थी रिशी को पाने का जुनून इस कदर उसके सर चड़ गया था कि वो किसी भी थरीके से उसे पाना चाहती थी वनिता इतनी जल्दी हार मानने वालों में से नहीं थी अब क्या करेगी वो? क्या होगा रिशी के साथ? क्या रिशी और श्वेता की शादी हो पाएगी? श्वेता, हामा आई? अरे हुआ की नहीं? हामा से एक मिनट बाहा एक मिनट एक मिनट मा, कैसे लगड़ी हु मैं? हो सुन्दर लग रही है मेरी परी चलो, अबी, लेटो वो रहाए. चलो, चलो. चलो, मै. के falar मैं हैं. चलो, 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 प कुछ खाया तुरे? अरे, नहीं आ रहा हुआ. यह तो कुछ खाया कर, भाई? अरे, मिल लेते हैं. यह आपने है, विटको ठीक का. अरे, क्या बाते है, लड़की वाले अभी तक आये नहीं? अरे, बस आते ही हुए, तुना लेट हो गए. कि अरे, कि अरे, विए तो कि अजा. चल, चल लेच्ट! अरन! बॉइस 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 बॉइस! चल, चल, चल! जो, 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 नमस्ते जी, सॉरी, लेट हो गए बहुत, कोई बाती, आइए ये रहेंज़े, क्या हुआ, रास्ते में एक हाद्सा हुआ हमारे साथ, हाद्सा? भूषण, तेरे आत्मी से एक काम ठीक से नहीं हो पाता ना? छुषण, तो पहुच गए यहाँ पर, भाभी जी, मुझे भी पता चला, उषण, तो दुषण, निकली उन आदमीों को अगेले मारा और बगा दिया, तुछ से नहीं हो पाएगा, मुझे ही कुछ करना पड़ेगा, मेरे पास एक ब्रहमास्तर अभी है, बढ़ा यहाँ, बढ़ाई एक बढ़ाई एक बढ़ाई एक पर बादाए एक बढ़ाई एक बढ़ा है, कॉंग्रेट्स थैंक्यू श्वेटा ये मारे लांडलॉड है कॉंग्रेट्स श्वेटा बिटे आप तुम्हें मिलवाते हैं आच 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 रिशी तुम्हारे फोन पे एक मेसेज भेजाए सरा चेक कर लो रिशी तुम्हें क्यार है रिश्यू श्यूंग्रों उनके बोसाभ रिष्षी, कहा थे, तुम्हें कपसे वेट कोई देएदुमारा? रिष्षी, क्या हुआ, अथ्तुम्हें इत्ता टेंशन में क्यों लगरे हो? डईतो, एससा पुष्ट है? तुम्हें इंगेजमेंट वाले दिन भी बड़े परेशान थे, कुछ प्रॉब्लम है क्या? यहांसा कुछ नहीं है, ऐसा की सोच रही हूँ. देखो, रिष्षी, यह इंगेजमेंट और शादी तुम किसी दवाब में आकर तो नहीं कर रहे हो ना? खुई भी ऐसी बात है, तुम मुझे बता सकते हो, अपना अच्छा दोस मान कर. हाई, लवबड्स. हाई. यह क्या? इंगेजमेंट हुई नहीं और मिलना जुलना शुरू? हाँ, हाँ, अब तुम्हारे पास मिलने का लाइसेंस भी है, उठाओ, उठाओ, फाइदा उठाओ. अरे, तुम इतना शर्मा क्यो रहा हो, तुम चाहो तो मेरी हेल्प ले लो, आइमीन काइदेंस, कुछ सिखाना हो जैसे, डेट पे क्या करते है, क्या नहीं, मैं हेल्प कर दूंगी. तुम दोनों को यहां पर देखा तो सोचा मिलते हुए चलो, चलो, फन करो, हाँ, बाइ. अरे, हाँ, रिशी, थोड़ा घर जल्दी आजाना, तुम्हारा इंतिजार रहेगा, और हाँ, कल्वो मैंने मैंसेज किया था न, उसका रप्लाय जरूर कानी, बाइ. यह सब ग्या है, रिशी? यह तुम्हारी मकार मालके इन ऐसे क्यों बात कर रहे थी? यहाँ है यह सब? वो, पुरण नेचर उनका है, जोड़ू, कुछ, ओड़र करो, तेखो, क्या खाड़ए? यहाँ रिमा, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, पुरण बहुत अजीब सी क्यमिस्ट्री देखी, मैंने, रिषी और उसकी मकार मालकें के बीच, और बताये, रिषी भी बहुत अजीब सा वरताव कर रहा था, अरे, इतना मत सूच, अभी अभी तो जानना शुरू किया रिषी को, और कुछ लोग टाइम लेते है, घुल्डे मिलने में, शाए रिषी भी उने में सेखो, बा यह आपेते दिमाग के कोई वहम है, रिषी, वो वनीता जी ने कहा था कि एडवांस रेंट देना है, दियाओ, बात में जाके दियाओ को आपको, अरे, जब उन्होंने आज मांगा है तो बात में क्यों? लाइए, उमना करणा उन सुमजी नहीं आ रहा है, पूषिन के बच्चे निप्वेवकूफ बनाती है, अधिन टाइट ड्रेस देती, रोम्गतों भेया आइधा, यह लीजिए बेयाए? पनीताजी, वन्नीताजी, वन्नीताजी, आई, दो मिननट्र रुको, ठीक है, रिषी, रिषी, अरे, बेटा, तुम, नमस्ते, पापा, नमस्ते, वो रिषी कहा है? रिषी पस आई रहोगा, बेटा, वो वन्नीताँ के घर गया है, आप, बेटो, रिषी, रिषी, रेंट, पापा ने पेश है, वो रिषी, रेंट के पैसे तो ठीक है, लेकिन वो वीडियो मेसेज का तुमने बताया है, ने, जो मैने कल पेजाता, आप क्यों मेरे पिछे पढ़ गई है, मैं श्वेता को पसंद करता हूँ, आप फ्लीज मुझे ब्लाकमेल करना छोड़ दीजे, अरे, मैं कहां ब्लाकमेल कर रही हूँ, मैंने तो शादी का ओफर दिया था, पर तुमने ही ठुकरा दिया, एक काम करो, तुम श्वेता से अपनी सगाई तोड़ दो, और मज से शादी करना, वरना वो वीडियो मैं श्वेता को भेज दूँगी, अब क्यों? श्वेता? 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 इश्क के सिलसले, कुछ ऐसे हैं टूटते हैं? श्वेता? श्वेता? श्वेता मेरी बात सनो या, श्वेता? श्वेता, मेरी बात सनो, जो तुमने उपर देखा ऐसा कुछ भी नहीं है, देखो, मुझे में बहुत कुछ बताना है, तुम बस… क्या बताओगे तुम? तेखो, बस यही है जो है, इसके एलाब और कुछ नहीं है, मेरे और वरीदा के वारे में जो कुछ था मैंने तुम्हे बता दिया है, तेखो, मैं तुम्हे शादी करना चाहता हूँ, और उसके लिए मुझे जो कुछ करना पड़ेगा मैं करूँ अच्छा की अरिशी, जो चाहता है बोलो, तुमको घर बदल सकते हो, कहीं और शेक्ट हो सकते हो, तुमने बोल दिया, सबज लोगों के, वनिता जी, आप बुरा मत मानियेगा, पर मुझे ऐसा लगता है कि ये घर थोड़ा छोटा है, तीन लोगों के असाब से, तो रिशी की शादी के बाद ये घर हमें बतलना पड़ेगा, पापा जी, ये लिजिए, मिठा ही खाई है, हमें दूसरा घर मिल गया है, मेरे और निशी के सपनों का गर, ये बहुत अच्छा हुआ, पनीता अउंटी, आप भी मुमीठा कीजिए, कहीं जहर तो नहीं मिलाया है, नहीं, फर आपको ये जहर ही ल कही रही थी, खाली करतीजिये घर, लेखिन दो महीने के नोटिस देने के बात, जैसे कि हमने अगरीमेंट्ट में तैय किया था, चलती हूँ. अरे, आप नमस्ते. आपसे कुछ बात करनी थी. रिशी ने मुझे थोगा दिया है, उसने पहले मेरी जिंदेगी के साथ केला, और आपकी मेटी श्वेता की जिंदेगी बरबात कर. श्वेता, श्वेता, हम अभी के अभी रिशी के साथ तुम्हारी सगाई तोड़े. अरे, यहनों नहीं में सब कुछ बता दिया है. देख दर, देख दर. अरे! मा, कर… अपनी नौटं की बंद करो. मा, इस वीडियो के बारे में रिशी ने मुझे पहले ही बता दिया था. इसीने फसाया है, रिशी को. मेरी जिंदगी में धकल देना, बंद करो. और निकलो यहां से. निकलो! हमें दूसरा घर मिल गया है. मेरी और रिशी के सब्रों का गर. दोस्ते बाबी जी, क्या सेवा करें आपकी? एक काम तो ठीक से होता निये तुझसे. और पूछ रहा है क्या सेवा करूँ? गलती हो गई बाबी जी. पकाया किराया भी माफ करेंगे, और पैसे देंगे. लेकिन तुझे मेरा एक काम करना होगा. कैसा काम? किसी से मिलवाना होगा. किस से? जो किसी को मेरे रास्ते से हटा सके. बाभी जी, यह है छगन. कि दिन में आटो चलाता है और रात में लोगों का गेम बजाता है. सुपारी उठाता है. देखो मैडम. तीस अजार एडवांस लगेंगे. और सत्तर अजार काम होने के तुरिंद बाद. ठीक है. यह लो. तीस अजार अभी. इस लड़की को मारना है. तो फिर मैं चलती हूँ. लेकिन इस बार कोई गलती नहीं होनी चाहिए. वरना अगला नमबर 13 होगा बूशन. नहीं बाभी जी. इस बार सब सही होगा. आज रात काम हो जाएगा. ममी, आपके रूम का एसी खराब है ना? तो आप मेरे रूम में सोजाईए. ठीक है, मैटा. अलो, श्वेता. रिशी, कमाल हो गया. इस अत्तेक पहुज गी तुम्हारी मकान माल की. यार, श्वेता. मुझे खुद समझ में नहीं रहा है. मैं उसे पीछा कहें छड़वाँ. रिशी, जितना जल्दी हो सकता है ना, उस घर से निकलो. उस औरत को दो मेनिका एडवाँस देतो. प्लीज, वहांसे निकलो. जो जो, जो झाएंड है आजाएंड है जो, जो. जो जो जो, जो जो. जो जो कर दो चाहते ह। क्राश में आएंड तुमिखके अवलोगाएंड चाहते है. पुम्मी? मम्मी? मम्मी? मम्मी, एज्याँ आउखिया? मम्मी... मम्मी, पुम्मी, पुम्मी, मम्मी, मम्मी, पुम्मी, पुम्मी, आपको, हमें इम्मिट से काम लेना होगा, हाँ? श्वेता, बैटा, जिसने भी यह किया है, उसे सजर जरून देगी. देख्यों पर चट्का दर्वाजा खुला हुआ है, चोर शायद इसी रास्ते से आया हूँ, चोरी के रादे से, और सोधा जी जागे उन्हें बूली चला कि, वैसे हैं कोई सामान गाया भी नहीं देख रहा है, आपको किसी पर शाक है, सर, सर हमारी मकान माल के लिए वनीता, श्वेता के पीछे पड़ी हुई है, अरिशान कर रहा है सर उसने हमें, सर कुस टाइम पहले श्वेता को किटनाब करने की कोशिश की गई थी, मुझे लगता हुसी का हाथ है, वो सर कुछ भी कर सकती है, उसका फोर नमबर आपके पाद सर, जी सर, तेरे वो शूटर अंधा था, क्या, क्या हो बाबी जी, मैं कुछ सम्झा नहीं, अरे तेरे वो शूटर ने शुएता को नहीं, उसकी माँ को माल डाला, क्या पात करी हैं बाबी जी, ये तो बहुत बड़ी मिस्टेक हो गई, तो सच पे कोई काम नहीं हो सकता, क्यो सौपा मैंने तुझे एक काम, अब कान खोल कर सुन ले, जो एडवांस के पैसे तुझे दिये थे न, वो वापस मिल जाना चाहिए, और बाकी का कोई पैसा नही मिलेगा, और तेरो शूटर से बोलने, मुझे आज आके मिले, फिरी के बाबी जी, शेयता, ये तुने कल से कुछ नहीं खाया, प्लीज ये खाना खाले अब, ओक्यों? ये, ये, खाना मुझे, मैं तुझे ये कैसी बातें करते हैं, तुझे खायगे नहीं नहीं, तुझे मार बेल जायाएगी. रेमा, मैं खिलातो. श्वेता, श्वेता, मैं खिलातो. एक बाइट, प्लीज. आखरा. बोला था मैंने देको भूचन, मुझे कोई टेंशन नहीं चाहिए. काम किया है, तो पैसा चाहिए बस. किस बात के पैसे? तुमाग खराब हो गया तुमारा. मानना किसी को था, मार किसी और को दिया. अब पैसे मांग रहे हो? कोई दान में पैसे नहीं पाट रही हो मैं यहाँ पे. मुझे क्या पता था उसकी मा आ जागे कमरे में? जाग गई, चिलाने लगी, तो घोड़ा दबा दिया. भाबी जी, भाबी जी, मेरी बात सुनिये. आप जिसे मारना चाहती थी, वो तो अभी भी जिन्दा है. तो भाबी जी मेरी बात मानिये. आपना बाकी के पैसे भी दे आज ही हो जाएगा आपका काम. हालो, ठीक है. सर, वनिदा का कॉल डिटेल आ गया. और वनिदा के कॉल डिटेल के घाब से, वो लगातार एक दर्जी से बाते कर दी, जिसका नाम भूशन है. और सर, भूशन के कॉल डिटेल से पता चला है, कि वो आज कल एक कॉंटेक्ट प्लर के तच में है, जिसका नाम उठाती हैं. खाएव कफशन के खाटाने, फिर यजिस बुषन को उठाते है कि ओ एकप्प प्र उचला हैं lugares में जुद आ certific है, जुदा के होच्शन के बाड़ में उचामिल है और सूध पूर में ने जानता, ज소리 बिटेल से को किसन ने बारा, जाटने बारा एक बंदार म जो मारने गया है, साब. सुन, तो अपना ध्यान रहे, मैं रात को आखे, ठीक है? बाई. बाई, रिशी. बाई. रिशी, अब तम्रेगर चले जाओ, पापा का ध्यान रहे नहीं, वो ठीक तो है, या ने? श्वेता, मैं यह रहने बनाओ, पापा ठीक है, सब कुछ ठीक है, तुम आराम करो. पापजी, मैं श्वेता के साथ हूँ, वो आणमेंदेरी हो जाएगी. ठीक है बटा, श्वेतार अपना ध्यान रखना है. ठीक है, पापजी. चलिए, वोई. वोई! वो के विझा है विसी? विसी! विझा है को विझा है खुट! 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 अबुत! खुट! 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 थुम्ट! तुट! तुट! बनीथागे चेने बाट्टुए श्रोयताओकों मानने आयताओगा ना? जुट! तुम भी वहाँ जा रहा हूँ, तुम भी वहाँ आ जाओ क्या बात है, क्या बात है, तुम ने मेरी माँ को मारा, मेरी जा लेनी की कोशिश की, सग गिरावतार कर लीजिये दिमाग तो खराब नहीं हो गया है तुमारा, क्या बक्वास कर रही हो, मैंने क्या किया है, और कितना गिरोगे तुम दोनों मुझे फसाना क्यो जा रहे हो, बसकोरो मेडम, उशन टेलार और चेगान, दोनों पकड़े गया है, दोनों ने अपना जुन कबूल किया है, ले चल परेसे, वनीता, भूशन और चगण को आई-पी-सी की संबंदित-धाराओं के तहत जिरफ्तार कर लिया गया, और अदालत में उन पर मुकदमा शुरू हो चुका है, इंसान को लगता है कि वो अपराद करके बच जाएगा, जब भी वो पहली बार अपराद करता है, और पकड़ा नहीं जाता, तो उसकी इम्मत और बढ़ जाती है, वो दूसरे ये बार अपराद को अंजाम देता है, और वक्त रहते है, अपने पिता और कानून की मदद लेता, तो वनिता को रोका जा सकता था, और ये मामला बड़े अपराद में तबदीन नहीं होता, याद रखिए, ज़िए आपके साथ, या आपके चाहने वालों के साथ, कभी भी, कहीं भी, कोई भी छोटे से छोटा अ तो अपरादी से डरने की बजाए, जुर्म के खिलाफ आवाज उठाईए, शुरुआत में आपको डर जरूर लगेगा, लेकिन यकीन मानिये, आपको भविश्य में नुकसान नहीं होगा, आप आने वाली बड़ी से बड़ी मुसीबत को टाल सकते हैं, इसी के साथ मैं आम आवास.